बेहर में जमीन संबंधित मामलों के निप्टारे को लेकर सरकार एक के बाद एक नए कानून बना रही है ताकि लोगों को परेशानी का सामना नहीं करना पड़े तो वहीं दूसरी ओर अब एक और बड़ी परेशानी इस संबंध में दूर होने वाली है दरसल जमीन की रजिस्ट्री के लिए अब आपको इधर उधर भागने या फिर किसी वकील को हायर करने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है बलकि अब ये काम आप जिला निबंधन का लियाले से ही आसानी से करवा सकते हैं वो भी बिना किसी फजीहत के अब आपको जमीन या किसी अन्य तरह की संपत्ती की रजिस्ट्री कराने में परिशानी नहीं होगी निबंधन विभाग की नई व्यवस्था के तहट लोग कातिव या वकील की मदद के बिना खुद डीडी तैयार कर रजिस्ट्री करवा सकते हैं इसके लिए जिला निबं निबंधन के लिए कागजात तैयार कर सकता है पहले से तैयार फर्म भरकर स्वायम डीडी तैयार करने से इसके लेखकों को दिये जाने बाला एक हजार से पच्चीस सौ रुपय का शुल्क भी बच सकता है यह विवस्था सभी निबंधन कार्याले में लागू हो चुकी है अब इसका प्रचार प्रसार करने की तैयारी भी चल रही है नए बदलाव के बाद जमीन या फ्लैट का निबंधन करवाने के लिए मौडल डीड के फर्म को भरना पड़ता है यह फर्म निबंधन विभाग की वेबसाइट से डाउनलोड कर लोग खुद ही भर सकते हैं या स्टांप और निबंधन शुल्क जमा करने के बाद निबंधन के लिए समय बुक करवा सकते हैं और इसके लिए वेबसाइट पर या में आई हिल्प यू बूथ पर अप्वाइंट्मेंट बुक करवा सकते हैं तो कुल मिला कर इस काम के बाद बेहार के लोगों की बड़ी परिशानी का हल निकल चुका है अैसे में देखने वाली बात तो ये भी है कि सरकार की सुविधा का लाभ देने के लिए कर्मचारी और अधिकारी कितने दिनों तक कितनी इमानदारी दिखाते हैं क्योंकि आपको पता है ये बिहार है और बिहार में किसी एक काम में धांदल नहीं पड़ेगी क्योंकि निबंधन कार्याले में ही आपको वो सुविधा मिल जाएगी जिस सुविधा के माध्यम से आप अपने जमीन की रजिस्ट्री करवा सकते हैं और एक बड़े फजीहत से दूर भी हो सकते हैं बहरहाल सरकार के इस कदम के बाद वैसे बहुत सारे लोगों को रहत मिली है जो अपने जमीन के निप्टारे को लेकर काफी सारे चक्कर लगा रहे थे और इधर से उधर कार्यालेों में खुम रहे थे ऐसे लोगों को जमीन की रजिस्ट्री करवाने के लिए अब ना तो अखील हायर करना होगा और ना ही किसी कार्याले का चक्कर लगाना होगा बलकि निबंधन कार्याले में ही उनका सारा काम निपड़ जाएगा वो भी बड़े ही आसान तरीख से आप बने रहे लाइब सिटीज के साथ यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजे ताके हम आपको खबरों से अपडेट रख सकें